हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Portuguese स्टेट के बारे में। मूर उत्तरी अफ्रीका में पुर्तगालियों के कूट शत्रु थे, जैसे अरब थे। पूर्व में पहुंचकर पुर्तगाली अपने साथ ईसाई धर्म को बढ़ावा देने और सभी मुसलमानों को सताने की इच्छा लेकर आए थे। मुसलमानों के प्रति असहिष्णु पुर्तगाली शुरू में हिंदुओं के प्रति काफी सहिष्णु थे। हालांकि समय के साथ गोवा में धर्माधिकरण की शुरुआत के बाद एक बदलाव आया और हिंदुओं को भी सताया गया। लेकिन इस असहिष्णु व्यवहार के बावजूद Jesuits ने अकबर के दरबार में एक अच्छी छाप छोड़ी, जिसका मुख्य कारण धर्मशास्त्र के प्रश्नों में मुगल सम्राट की रुचि थी। सितंबर पंद्रह सौ उनासी में अकबर ने गोवा के अधिकारी को एक पत्र भेजा, जिसमें उनसे दो विद्वान पुजारियों को भेजने का अनुरोध किया गया था। गोवा में चर्च के अधिकारियों ने निमंत्रण को उत्सुकता से स्वीकार कर लिया, जिसमें सम्राट को ईसाई धर्म में परिवर्तित करने का मौका मिला और उनके साथ उनके दरबार और लोगों ने भी जेसुइट फादर रोडोल्फो एक्वावी और एंटोनियो मोन्सेरेट को इस उद्देश्य के लिए चुना गया था। अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ अस्सी को जब वे फतेहपुर सीकरी पहुंचे तो उनका सम्मान के साथ स्वागत हुआ। एक्वाविवा और मोन्सेरेट पंद्रह सौ तिरासी में वापस चले गए, इस उम्मीद पर विश्वास करते हुए कि पुर्तगालियों ने अकबर के ईसाई धर्म में रूपांतरण का मनोरंजन किया था। पंद्रह सौ नब्बे में अकबर द्वारा बुलाया गया दूसरा मिशन भी पंद्रह सौ बानवे में इसी तरह के नोट पर समाप्त हुआ। तीसरा मिशन अकबर द्वारा फिर से आमंत्रित किया गया। पंद्रह सौ पचानवे में लाहौर पहुंचा और एक प्रकार की स्थायी संस्था के रूप में जारी रही, जिससे इसका विस्तार हुआ। धर्मनिरपेक्ष राजनीति पर इसका प्रभाव फादर जेरोम जेवियर और इमैनुअल पिन्हेरो मिशन के नेता थे और अदालत से उनके पत्र उनके द्वारा प्रदान की गई जानकारी के लिए बहुत व्यापक रूप से जाने जाते थे, जो कि अकबर के शासनकाल के बाद के भाग में। राजकुमार सलीम ने जहांगीर के रूप में सिंहासन पर बैठने पर जेसुइट फादर की उपेक्षा करके मुसलमानों को आश्वस्त किया। हालांकि धीरे धीरे जेसुइट से उनका अस्थायी मनमुटाव समाप्त हो गया और सोलह सौ छह में उन्होंने उन पर अपनी कृपा का नवीनीकरण किया। लाहौर में सुरुचिपूर्ण और विशाल चर्च को कॉलेजियम या पुजारियों के निवास के साथ उनके द्वारा बनाए रखने की अनुमति दी गई थी। सोलह सौ आठ में आगरा में बीस बपतिस्मा किए गए। पुजारियों ने सार्वजनिक रूप से उतनी ही स्वतंत्रता के साथ अभिनय किया जितना कि पुर्तगाल में। जहांगीर का आचरण ऐसा था कि जेसुइट पुजारी उसे ईसाई धर्म में लाने के लिए आशान्वित हो गए। हालांकि इन आशाओं पर विश्वास किया गया था। इसके अलावा पुर्तगाली वॉइसरॉय के अभिमानी कार्यों ने मुगल सम्राट के साथ दरार पैदा कर दी। तो ये थे एक important topic religious policy of the Portuguese. Video पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।